Hello guys, welcome to my channel. दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर मैं रिव्यू करने वाला हूँ स्ट्रेप्सिल्स की। दोस्तों हनी एंड लेमन फ्लेवर में जो इसका नया वेरिएंट आता है उसके बारे में दोस्तों मैं कंप्लीट आपको जानकारी देने वाला हूँ। इसके अंदर आपको जो है सिक्सटीन टैबलेट्स मिलती हैं। इसको आप टैबलेट्स भी नहीं कह सकते, इसके अंदर जो है इस तरह की कैंडीज हैं जिनको लेके आपको काफी अच्छा फायदा देखने को मिलता है। दोस्तों मैं स्ट्रेप्सिल्स को काफी समय से इस्तेमाल कर रहा हूँ और जो है गले की खराश को खत्म करने के लिए बहुत अच्छे से काम भी करता है। तो फुल डिटेल में जानते हैं इसके और क्या क्या फायदे आपको देखने को मिलते हैं, इसे कब और कैसे इस्तेमाल करना चाहिए और क्या क्या दोस्तों इसके साइड इफेक्ट्स हैं। सबसे पहले दोस्तों मैं बता दूं कि इसके अंदर जो एंटी बैक्टीरियल कुछ प्रॉपर्टीज होती हैं जो कि आपके गले के अंदर होने वाली जो खराश है उसको खत्म करते हैं और इसके जो फायदे आपको काफी जल्दी देखने को मिलते हैं। और आप दोस्तों इसको कभी भी कैसे भी ले सकते हैं। ये छह साल से बड़े बच्चे को आप दे सकते हैं, ओल्डर एडल्ट सबके लिए दोस्तों आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं, यानी कि बुजुर्ग और जवान और बच्चे छह साल से बड़े उनके लिए भी दोस्तों आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं, जिससे आपको काफी अच्छा फायदा देखने को मिलता है। अब दोस्तों सवाल उठता है कि इसको जो है आपने कैसे इस्तेमाल करना है। दोस्तों आप जो है हर दो से तीन घंटे के अंतराल के अंदर आप जो है एक एक जो है ये जो कैंडी को खा सकते हैं। और इसके अलावा दोस्तों अगर आपको लगता है कि आपके गले के अंदर कुछ ऐसी कंडीशंस हैं या फिर आपको लगता है कि आपके गले में जो खराश का जो कारण है उसके कुछ कारण कुछ पुरानी आपकी बीमारी हो सकती है, या फिर आपको जो है पहले से कोई ऐसी खांसी की या कुछ ऐसी कफ की बीमारी है जिसके कारण जो है आमतौर पर आपको कफ देखने को मिलता है, तो दोस्तों उसके अंदर ही आपको ये एक रिलीफ तो जरूर देगा, लेकिन परमानेंट दोस्तों इलाज नहीं होगा। नॉर्मल एंटीबैक्टीरियल के लिए नॉर्मल जो बैक्टीरियाज होते हैं, कोई ऐसा हो जाता है कि आपको मौसम के बदलाव के कारण जो है आपको कुछ खराश का कारण बनता है या फिर आपको कुछ ऐसा खा लिया है जिसके बाद जो आपको खराश आ रही है, तो दोस्तों आप इसे इस्तेमाल करेंगे तो आपको फायदा देखने को मिलेगा। लेकिन अगर आपको पहले से कोई बीमारी है जिसके कारण आपके गले में कोई समस्या रहती है, तब दोस्तों अगर आप इसे इस्तेमाल करेंगे तो आपको परमानेंट सोल्यूशन देखने को नहीं मिलने वाला, एक टेम्परेरी आपको रिलीफ जरूर मिलेगा। हर दो से तीन घंटे के बाद दोस्तों आप एक जो है कैंडी को इस्तेमाल कर सकते हैं। अब दोस्तों सवाल उठता है कि इसका प्राइस क्या रहने वाला है। इसके सोलह जो टैबलेट्स है, सोलह टैबलेट्स का उनका दोस्तों जो प्राइस रहने वाला है वो मात्र जो है तीस रुपए रहने वाला है, जिसे आप ऑफलाइन या ऑनलाइन कहीं से भी परचेज कर सकते हैं। अब दोस्तों कुछ वार्निंग्स है जिनको ऊपर आपको ध्यान देना चाहिए। अगर आप इसे इस्तेमाल करते हैं और अगर आप जो है इन वार्निंग्स की तरफ ध्यान नहीं देंगे तो हो सकता है कि आपको कोई साइड इफेक्ट्स भी देखने को मिले। सबसे पहला दोस्तों इसका एक बात का ध्यान रखना है कि ये not suitable for children six year and under, छह साल से छोटे बच्चों के लिए बिल्कुल भी जो है सुटेबल नहीं है। और अगर दोस्तों आपको कुछ इसके कुछ गलत सिम्टम्स दिखते हैं, आपको लगता है कि कुछ इसको लेने के बाद आपको किसी पेट में समस्या आ रही है, आपका पाचन तंत्र जो है आपका डाइजेशन सही से नहीं हो रहा है, या फिर आपको लगता है कि आपने काफी सारे ले लिया लेकिन आपको दोस्तों कोई भी फर्क देखने को नहीं मिल रहा है, तो आप जब उसी समय जो है डॉक्टर से कंसल्ट करें। इसके अलावा दोस्तों आप जो है बच्चों की पहुंच से दूर रखें। कई बार ऐसा होता है कि बच्चे के आसपास होती है और बच्चे जो है इसको टॉफी समझ के एक साथ दो या चार भी खा सकते हैं, तो इसलिए दोस्तों आपने इस बात का ध्यान रखना है कि आपने इसे बच्चों की पहुंच से दूर रखना है। और खास तौर पर जो है जब चिल्ड्रन छह साल से बड़े बच्चों को भी आपने देनी है तो किसी बड़े एडल्ट के सुपरविजन के अंदर ही आपने इसे बच्चों को इस्तेमाल करने के लिए देनी है। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई होगी। इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा।